प्रहाटाइम्स की न्यूज देखने के लिए फेस्बुक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाना ना बोलें महिश ग्रामदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाटाइम्स करना टक हाई कोट ने मंगलबार को यह फैसला दिया है, पिछले चोहतर दिन से इस मामले पर जारी घमासान को लेकर दिये फैसले में हाई कोट ने दो एहम बाते कही हैं महिली बात है हिजाब इसलाम का अनिवार यह हिस्सा नहीं है, दूसरी बात इस्टूडेंट स्कूल या कोलिज की तैश शुदा यूनिफॉर्ण पहनने से इनकार नहीं कर सकते हैं हाई कोट ने हिजाब के समर्थन में मुस्लिम लड़कियों समेट दूसरे लोगों की तरफ से लगाई गई आठ याजकाएं खारिश कर दी हैं चीफ जैस्टिस रितूराज अवस्थी जैस्टिस क्रिस्ट एस दिक्षित और जैस्टिस खाजी जैबुन निशा मुहिनुदीन की तीन मेंबर वाली बेंच ने राजसरकार की पांच फर्वेरी को दिये गए आदेश को भी निरस्ट करने से इनकार कर दिया है कि इस मामले में दो सवालों पर गौर करना एहम है पहला सवाल क्या हिजाब पहनना अर्टिकल 25 के तहट धार्मिक आजादी आजिकार में आता है दूसरी क्या इसकूल यूनिफॉर्म पहनने को कहना इस आजादी का हनन है इसके बाद हाई कोट ने सैच्छनिक संस्थाओं म हिजाब पर बैन को सही ठहराया है यानि कि करनाटक में स्कूल कोलेजों में हिजाब पर पाबंदी बरकरार रहेगी वहीं एमाईयम पार्टी के असदुद्दीन ओवैसी ने करनाटक कोर्ट के फैसले से असहमती जाहिर की है इतना ही नहीं उन्होंने ऑल इंडिया मुस्लि असदुद्दीन ओवैसी ने लिखा है कि करनाटक हाई कोट के फैसले से सहमत नहीं है फैसले से असहमत होना मेरा हक है मुझे उम्मीद है कि आज का करता सुप्रीम कोट का दर्वाजा खटखट आएंगे तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रही है प्रहाट टाइ सबस्रोंख़ में है